हाव रुफिक्स सैमसंग नॉट फॉर कॉल डिस्प्ले नॉट शोविंग प्रॉब्लम नमस्कार डोस्तों सवागर अब सभी काति किराच योट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस मे कॉल डिस्प्ले नॉट शोविंग प्रॉब्लम सॉल्व कैसे कर सकते हैं ठीक है यहाँ के दोस्तों प्रॉब्लम क्या हो रहा है हमें जब इस प्रॉब्लम को फिक्स करना है वीडियो शुरू करने से पहले अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि आई तो सब्सक्रा अगर आप उनलाइन पैसा कामाना चाते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फोलो करके मेसेज कर सकते हैं चलिए वीडियो शुरू करते हैं सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आप आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करना है एपस पर जाना है और उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आ जाना है ठीक है यहाँ पर नीचे आपको आते जाना है और फोन पर क्लिक कर देना है फोन सर्वेस या फिर फोन उसके बाद आपको storage पर clear data पर click करते हुए OK कर देना है data clear करने के बाद दोस्तों आपको जाना है permissions पर और सारे permissions allow कर देना है सारे permissions allow करने के बाद दोस्तों आप अपने device को restart करें और check करके देखे solve हो चुका होगा आपका problem ठीक है और Samsung की device में दोस्तों कुछ इस तरीके का interface का setting भी होते है जो कि मैं आपको show करके अभी बताऊंगा ठीक है तो 3DOS पर click करते हुए setting पर जाएंगे और यहाँ पर दोस्तों call background पर जाके layout चेक करेंगे layout दोस्तों कुछ इस प्रकार से भी आप set कर सकते ठीक है layout दोस्तों आप अपने हिसाब से set कीजिए और यहाँ पर आप देखें call display while using apps तो इसको भी आप यहाँ पर set कीजिए full screen चाहिए call pop-up चाहिए या फिर mini pop-up चाहिए ठीक है तो इस तरीके से आप यहाँ पर set कर सकते अगर आप यह सब setting set कर देते तो अच्छे से काम कर जाएगा problem solve हो जाएगा by any chance अगर आपको problem आते हैं तो आप जाए आपने mobile के setting पर setting पर जाके दोस्तों आपको scroll down करना है software update पर click करना है और mobile software update कर देना है mobile software update करते हुए दोस्तों आपको यह problem solve हो जाएगा by any chance software update के बाद प्रॉब्लम आ रहा है तो आप दोस्तों mobile पे default यहाँ पे कुछ application यूज करना होगा ठीक है जैसे की default डाइलर true color तो true color को ऐसे default डाइलर आप यूज कीजिए तो इससे काम बन जाएगा कुछ दिन के लिए ठीक है जब तक कि next software update नहीं आते तब तक आपको यूज करना है next software update में 100% solve हो जाएगा problem तो इस तरह के से call display not showing problem fix कर सकते हैं उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसने होगा thanks for watching